हेलो फ्रेंड्स, मैं मनीष, आज मैं लेकर आया हूँ CG board class tenth science practical notes. अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। इसका pdf link डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर मिल जाएगा, वहां पर जाकर देख सकते हैं। बोर्ड परीक्षा के प्रैक्टिकल एग्जाम में कोई भी प्रैक्टिकल को पूछा जा सकता है, तो इसके लिए मैंने कुछ प्रैक्टिकल नोट्स तैयार किए, उसे मैं शेयर कर रहा हूँ। तो पहला एक्सपेरिमेंट लिखा है to observe the effect of saliva on starch. इसके लिए और क्या लिखना है, apparatus and chemical procedure. Procedure को सिक्स सेवन पॉइंट में बता सकते हैं। अगर डायग्राम बनाना चाहें तो बना सकते हैं, चाहे तो नहीं भी बना सकते हैं। उसके बाद ऑब्जर्वेशन, जो ऑब्जर्वेशन निकल कर आएगा निष्कर्ष, उसको बताना है। उसके बाद precaution while doing the experiment, इस तरह से इसके नोट्स को तैयार करना है। प्रिकॉशन टू से थ्री पॉइंट लिख सकते हैं, ऑब्जर्वेशन वन से टू पॉइंट में बता सकते हैं कि क्या ऑब्जर्वेशन इस, इस प्रैक्टिकल नोट से निकल कर आया है। उसके बाद एक्सपेरिमेंट नंबर टू में मैंने रखा है to observe the effect of sunlight on plant and test the gas release. इसके लिए भी एपरेटस, जो भी आवश्यक सामग्री लगती है उसको बताना है, प्रोसीजर विधि को बताना है, डायग्राम किस तरह से बनेगा उसको बताना है। उसके बाद उसमें भी कुछ ऑब्जर्वेशन निकल कर आएंगे उसको बताना है। यहाँ पर दो ऑब्जर्वेशन मैंने लिखा है, फर्स्ट पॉइंट लिखा है और सेकंड पॉइंट लिखा है, उसको देख सकते हैं। और यहाँ पर थर्ड पॉइंट को भी बताया, तो यहाँ पर थर्ड पॉइंट में ही क्लियर हो रहा है, we know that oxygen is combustible and help to burn, this show the presence of oxygen. उसके बाद then result बताना है उसका। यहाँ पर रिजल्ट क्या निकल कर आया है, we find the that oxygen is involved in the presence of sunlight. उसके बाद प्रिकॉशन टू से थ्री पॉइंट में प्रिकॉशन बताना है। ये बायोलॉजी का प्रैक्टिकल है। और एक्सपेरिमेंट नंबर थ्री है to study of reproductive system in hibiscus flower, यानी कि गुड़हल के पौधे के रिप्रोडक्टिव पार्ट्स को बताना है। इसके लिए एपरेटस, डायग्राम, इस तरह से डायग्राम को बता सकते हैं। ये पार्ट्स ऑफ अ फ्लावर है। प्रोसीजर टू से थ्री पॉइंट में या फोर पॉइंट में बता सकते हैं। फिर ऑब्जर्वेशन बनाएंगे। यहाँ पर ऑब्जर्वेशन में मैंने रखा है कैलिक्स, कोरेला, एंड्रोसियम, गाइनोसियम। इसमें नंबर ऑफ कंपोनेंट्स क्या होते हैं, स्ट्रक्चर क्या होते हैं, फंक्शन क्या होते हैं, इस तरह से इसको बता सकते हैं। उसके बाद इसका कंक्लूजन क्या है, कंक्लूजन को भी दो से थ्री पॉइंट में बता सकते हैं, अच्छे तरीके से इसको बता सकते हैं। तो यहाँ पर होता है flower is the reproductive organ of plants. फिर नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट है केमिस्ट्री का, ये रसायन शास्त्र का। इसमें लिखा है स्टडी द न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन, उदासीनीकरण अभिक्रिया को बताना है। एसेंशियल एपरेटस, आवश्यक सामग्री, इसमें थ्योरी को बताना है। थ्योरी क्या होता है, जब एसिड बेस के साथ रिएक्ट करता है तो क्या बनता है, सॉल्ट का फॉर्मेशन होता है, यानी कि यहाँ पर क्या बना, NaCl।
और एच टू ओ। तो यही को क्या कहा जाता है, न्यूट्रलाइजेशन। एसिड बेस रिएक्शन को ही न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन कहा जाता है, थ्योरी में इसको बता सकते हैं। उसके बाद प्रोसीजर है, इसको फिनोप्थिलिन के साथ इस एक्सपेरिमेंट को किया जाता है। तो यहाँ पर कितनी मात्रा में कितनी ड्रॉप्स हमको क्या करना पड़ा, डाइल्यूट सोडियम हाइड्रोक्साइड सॉल्यूशन की नीडेड पर पड़ी, इसको बताना है। यहाँ पर दो पॉइंट पर सिक्सटीन आया है, यानी कि सिक्सटीन पॉइंट पर हमको पिंक कलर आया है। तो यहाँ पर इसका जो होगा तो twenty drops of dilute hydrochloric acid required, sixteen drops of dilute sodium hydroxide solution लेना पड़ेगा। उसके बाद प्रिकॉशन बता सकते हैं, वन से थ्री पॉइंट या फोर पॉइंट जितना बताना चाहें उतना बता सकते हैं। नेक्स्ट प्रैक्टिकल है study of esterification reaction between an alcohol and alkanoic acid. Essential apparatus theory बता सकते हो। जब एथेनोइक एसिड एथेनॉल के साथ क्रिया करता है तो क्या बनता है, एथिल एथेनोएट बनता है, जब इसको concentrate H two S O four के साथ वार्मिंग किया जाता है। और जो इसकी गंध होती है, मीठी गंध होती है, इसका तरह से इसका डायग्राम बनेगा। प्रोसीजर लिखना है, प्रोसीजर को फोर से फिफ्थ पॉइंट या सिक्स पॉइंट जैसा चाहे वैसे बता सकते हो। उसके बाद इसकी कंक्लूजन, जो इसका जो स्मेल होता है, जो रिएक्शन होने के बाद वो होता है फ्रूटी स्मेलिंग कंपाउंड्स होता है। प्रिकॉशन बता सकते हैं, प्रिकॉशन टू से थ्री पॉइंट में बता सकते हैं। उस पर बाद एक्सपेरिमेंट नंबर सिक्स, ये फिजिक्स का है, verification of law of reflection using a plane mirror, समतल दर्पण की सहायता से परावर्तन के नियम का सत्यापन करना है। एपरेटस, प्रिंसिपल, इस तरह से इसके डायग्राम को बनाना है। प्रोसीजर में लिखना है, कौन कुछ पॉइंट्स प्रोसीजर बताना है। फिर ऑब्जर्वेशन, हमको पता है कि प्लेन मिरर में क्या होता है, angle of incidence equal to angle of क्या होता है, रिफ्लेक्शन होता है। यानी कि थर्टी डिग्री अगर एंगल ऑफ इंसिडेंस है तो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन भी कितना होगा, थर्टी डिग्री का होगा। इस तरह से बता सकते हो। उसके बाद रिजल्ट लिखना है, एंड देन उसके बाद प्रिकॉशन बताना है। फिर लास्ट एक्सपेरिमेंट में मैंने रखा है finding the reflective index of a rectangular glass slab और establishing the law of reflection के बारे में बताना है। एसेंशियल एपरेटस, प्रिंसिपल बता सकते हो। यहाँ पर जो होता है A mu G equal to sine I upon sine R होता है। The, the reflective index of glass with respect to air क्या होता है, length of perpendicular in air, length of perpendicular in air S T, इस तरह से बता सकते हो। इसकी प्रोसीजर बता सकते हो। उसके बाद इसका इस तरह से इसका डायग्राम बनेगा। अगर डायग्राम समझ नहीं आएगा तो pdf link पर जाकर देख सकते हैं, अच्छी तरीके से मैंने इसका pdf pdf तैयार किया है, वहाँ पर जाकर देख सकते हैं। फिर ऑब्जर्वेशन बनाना है, ऑब्जर्वेशन टेबल, उसके बाद रिजल्ट लिखना है, फिर लास्ट में उसके प्रिकॉशन बताना है। इस तरह से एक्सपेरिमेंट को पूरी तरह से कंप्लीट कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.